अपने इलाके से खास वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजे और नीचे डिप्सक्रिप्सन बॉक्स में लिंक क्लिक कीजे अगर सरकार अंदान दे रही है तो जो 80% छूट है उसको काड़ के 20% जमा करवाए और किसानों को बीज दे तो किसान लाब ले सकते हैं लाब तो है थोड़ा बहुत है ना के बराबर दाल में नमक के बराबर भी लाब नेंगे जब कि सरकार जब भीज देखी है वही वीज किसान को जब किसान कर फसल आती है तो वही अगर 1000 में तो सरकार पांच जाए तो किसानों के साथ छलावी वाली राजिमीत है किसान को फाइदा तो मिलेगा बसरते पहले सरकार जो है तो उसके खरीब की फसलों के जो बीज है उनका रेट ने भारित करें क्योंकि रेट बाजार भाव से कई गुना ज्यादा होते हैं 80% सबसिटी के बाद भी मार्केट रेट से महें यह पड़ जाते हैं जिससे किसान को उस हिसाब से फाइदा नहीं पाता है दूसरी चीज जो सबसिटी का बाद में मिलती है तो पहले जो किसान को पूरा पैसा देना पड़ता है तो बहुत से ऐसे किसान हैं जिनके पास पैसान ना होनी के वज़े से वो जो है तो ऐसी जो है तो योजनाओं का लाब भी नहीं ले पाते हैं किसान को सफसेटी काट करके जो सेस किसान को लगना है उतना ही पैसा ले करके किसान को बीज दिया जाए जिससे की जादस जादस किसानों को फायदा मिल सकता है पूरा पैसा लगने पर किसान उस सप्षिटी का फायदा नहीं ले पाता है सरकारी बीज भंडारों से बीज को निल करने के लिए तमाम प्रकार के प्रलोभन किसानों को दे करके बिक्री वाला बीच खतम किया जाता था जैसे कि साथ में मिनी किट लगा दी गई या प्रदर्शन का बीच साथ में लगा दिया गया तब जो है ये बिक्री वाला बीच बिक्ता था वरना बिक्री वाला बीच किसान खरीदता ही नहीं चुकि किसान के पास पैसा नहीं है पैसा लगता है हमारा को हमाई 100% जमा करने के लिए पहले पैसे नहीं है जब हमाई 80% का छूट मिले तो हम 80% जमा कर अपनी छूट काक ले और बागी ले ले और हमें 100% देने के लिए हमाई छमते नहीं है किया करें अमदान तो तब मिलेगा जब 3% जम्म हो जाएगा नहीं पा रहे हैं लाब मिलने ही नहीं है किसान को आज कर दो किसान तो सोता है मिझे हालो हर चीज होना चाहिए उसके घर में आमर्जेंसी लिए मारी आजा को 50-60,000 रुप ही लान उसके पाह है क्या माल इसलिए कि किसान नगत चाहिए है लिए र्यवक करना उनने की कल बेंचे 5 दिन आहा पर पैसा दो मेंना माद आघा तो किस तरह से किसान को किसान सब्धा है नगत पैसे है давай कि मिलना देगा का 250-250 नंविए कि इसान पैसे मिली है govern झाल